दोस्तों लास्ट की दो वीडियो में हम लोगों ने बात करा था प्रिंट मीडिया के बादे में प्रिंट मीडिया क्या होती है प्रिंट मीडिया की बहुत ज़्यादा सिंपल टर्म्स में हम लोगों ने डिफिनेशन को जाना था समझा था इसके साथ ही साथ में print media कितने types की होती है इस चीज को भी पढ़ा था advantages and disadvantages of print media के बादे में हम लोगों ने पढ़ा था उसके बाद में next video यानि कि previous video में हम लोगों ने growth of print media के बादे में पढ़ा था ठीके growth of print media यानि कि print media का किस तरीके से development हुआ print media की क्या history रही है इस चीज को भी हम लोगों ने अच्छे तरीके से करब कर लिया था और दोस्तों आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं functions of print media के बादे में यानि print media के कौन कौन से functions होते हैं इन सारी चीजों को हम लोग पढ़ेंगे इन सारी चीजों को हम लोग पढ़ेंगे लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक बस यही request करना चाहूंगा कि अगर आप भी अपना अच्छी तरीके से labels match कर लेजी अगर आपके भी इस labels में print media से related कोई साभी topic है तो please आप लोग साधी वीडियो को एक series में एक line से देखते हुए चलिए जिससे हम लोगों को कोई सी भी problem ना हो आप लोगों को ठीक है कोई से भी exam में कोई सा भी question आ जाए कोई सी भी अलग से आपको problem नहीं होनी चाहिए ठीक है यह कुछ अलग अलग वीडियो हैं जिनके ओपर हम लोग discuss करना है तो friends एक साथ मेरे यही मेरे आप लोगों प्रिंट मीडिया को तो ठीक है और अगर नहीं देखना तो फिर कोई बात नहीं उनके देले मेरे पास में एक और बस ट्रिक भी है यह यही है कि मैंने हर एक यह दोनों चीजे भी बताई थी यह दो वीडियो जो मैंने पहले भी upload कर थी उसमें भी यह चीज बताई थी कि जो हमारी मीडिया होती है मीडिया ये टू टाइप्स की होती है में री ठीक है ये चीज मैंने आपको लोगों को पिछले वीडियो में बताई थी कि जो मीडिया होती है हमारी टू टाइप्स की होती है एक तो प्रिंट मीडिया होती है दूसरी हमारी होती है दूस्तों electronic media, electronic media के अंतरगत आपको पता है, जैसे कि हमारे electronic gadgets, जैसे कि radio, tv television, smart phones वगएरा ये सारी आ गए, ठीक है, जिनसे हम लोगों को information मिलती है, ठीक है इसके साथ ही साथ में जो सुन जैसे कि आपको पता ही कि जो print media होती है, वो हमारी किस काम में प्रिंट मीडिया जैसे कि आपको पता है कि जैसे newspaper हो गया, हमारे जनजल्स हो गया और magazines हो गया, books हो गया तो ये सारी चीज़ी क्या है, printed form में होती है प्रिंट करके बनाएं तो ये हमारी क्या print media होती है, ठीक है अगर जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो उन लोगों के लिए हमने ये एक चीज़ी फेल से बता दी तो आज दोस्तों हम लोग पढ़ने आलें कि क्यों क्यों से काम होता है, तो सबसे पहले तो बात आप ये ध्यान में रखिए कि जो print media है जो print media है, आज इतना ज़ादा development हो चुका है electronic media का यानि कि आज इतनी ज़ादा develop हो चुकी है electronic media जिसमें हम लोग एक click में हर एक newspapers को download कर सकते हैं, ठीक है अपने smartphone में हर एक newspaper हमारे phone पे आ सकता है, ठीक है एक click से, और हर एक news हम लोग TV पे आराम से देख सकते हैं, रेडियों पे सुन सकते हैं सब कुछ काम कर सकते हैं, ठीक है आराम से लेकिन फिर भी आज भी 60 से लेकर के 80% घरों में आज भी daily newspaper पहुँचता है, तो क्यों यानि कि आज भी print media की जो importance थी वो खोई नहीं है, lost नहीं हुई है इतना ज़्यादा electronic gadgets का इतनी सारी चीज़े बढ़ चुकी है market में, कि आप हर एक चीज़ को बहुत ही आसानी से उसको पढ़ सकते हैं सुन सकते हैं, electronic माध्याम से लेकिन फिर भी आज भी print media जो है उसने अपना lost नहीं मले कि अपना importance नहीं खोया है आज भी जितने students हैं वो करीब कुछ नहीं तो 80-90% जो भी students है ना केवल अपने देश में यानि कि भारत जैसे देश में बलकि जो बड़े बड़े देश हैं वहाँ पर भी दोस्तों जितने भी students हैं वो अपने आज भी अपनी books पर ही depend है जादा तर जो books होती हैं उनको अच्छी तरीके से उनको guide करती हैं समझाती है जबकि आप अगर screen के सामने देख करके कोई सी भी चीज को परेंगे तो हो सकता है वो आपको थोड़े समय बात आप भूलना है तो ये क्या है ये advantages है print media की ये तो अभी हम लोगों के topic में नहीं है लेकिन फिर भी हमें आप लोगों को एक बात ऐसे ही बता देता हूँ कि ये print media है इतना सारा electronic gazettes का development होने के बावजूद भी जो print media उसने अपना importance नेख हो है एक तो ये बात रही अब इसका हमारा क्या importance क्या है यानि कि इसका कौन-कौन से काम क्या-क्या है तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो हमारा first point है वो क्या लिखा हूँ कि circulation of news जो सबसे बड़ा इसका importance है वो ये है कि ये news का सबसे बड़ी बात की आदान करती यानि प्रचार प्रशाद करती है आपको पता है कि अगर आप किसी भी चीज को detail से पढ़ना चाते हैं detail से समझना चाते हैं तो आपको print media के पास में ही जाना पड़ेगा तो यहाँ पर देखे कि या लिखाए कि one of the leading function of the print media is to provide daily news यानि कि daily newspaper हमादे घरों में आता है daily news हमको मिलता है किसके मादे हम से print media के मादे हम से तो मिलता है ठीक है तो to the public उसके बद में in spite of the electronic media अब अगर आप देख पाएं तो यहाँ पर देखेगा कि electronic media होने के बावजूर भी ठीक है in spite of the electronic media the print media has its own importance यानि कि print media की एक अलग अपनी importance है ठीक है जो भी लोग अपने आस पास परोस में क्या होदा देश विदेश में क्या चला है इस चीच की अगर detail से पूरी बात करना चाहते हैं तो दोस्तों वो क्या print media की तरफ ही आकर्शित होंगे print media की तरफ ही आकर्शित होंगे they go for the print media उनको अगर detail से कोई सी चीज जाननी होगी तो वो print media के पास में जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर दिखा भी हुआ है कि details से अगर आप अपने local national में internationally कौन कौन सी चीज़े हो रही क्या हो रहा है तो आप print media को ही ज़्यादा पढ़ना पसंद करेंगे ठीक है because sometimes electronic media does not cover all the items क्योंकि कभी कदार ऐसा भी होता है कि जो भी जो भी सारी चीज़ें है actually में हुआ क्या घटना हुई तो electronic के माध्यम से हम लोग उतना अच्छी तरीकिस नहीं समझ पाते लेकिन अगर हम पढ़ लेते किसी चीज को तो हम उसको बहुत ज़्यादा details है और deep में पढ़ते हैं और वो हमारे दिमाग में ज़्यादा समय तक रहता है ठीक है तो यह चीज है यह importance है तो यहाँ पर देखे कि क्या लिखा हुआ है कि all the items जो electronic media है वो सारी details को कर अप नहीं करती है इस वज़े से हमको अपना daily newspaper या फिर print media का सहादा लेना पड़ता है तो फिर यहाँ पर देखे कि our morning begins with the reading of a newspaper हमारी जो morning होती हुआ होती है newspaper वाला हमारे घर में paper डाल जाता है और हम लोग अपना चाई के साथ में जो भी cup of tea यानि कि हम लोग अपने चाई के साथ में newspaper को पढ़ना इस्टार्ट करते है तो weather at home or the outside home चाहे हम अपने घर में हो चाहे कहीं all भी हो तो हम लोगों का सबसे बड़ा जो भारत देश की सबसे बड़ी यही विश्रिष्टा है जो प्रिंट मीडिया है उसका सबसे बड़ा काम यही है कि इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना ठीक है न्यूस को प्रोवाइड करना ठीक है बाइदा हेल्प आफ न्यूस्पेपर उसकी बाद में फिर देखे जो प्रिंट मीडिया होती है यानि कि जो मीडिया होती है वो निस्पत छोकर के काम करती है किसी की भी तरफदारी नहीं करती है वो किसी भी तरफ में नहीं बोलती चार पार्टियां होती है चार पार्टियों में उसे वो किसी का भी समर्थन नहीं करती किसी का भी विरोध नहीं करती लेकिन जो सही बात होती है उसी को दिखाती है जो गलत बात होती है उसी को बताती है ठीक है तो यानि जो प्रिंट मीडिया होती है वो किसी भी पीपल को miss guide नहीं करती है किसी का भी समर्थन नहीं करती लेकिन जो government है उसको कौन देखें की भाई वो क्या कर दाए घीक है जो Print Media होती है जो Media होती है वो क्या करती है Government के उपर भी नजर लगती यानि Peharadha की समान में WatchDrop की तरीके जưसे की जो Kutta होता है पालतु कुता होता है वो क्या करता है घर की देख भाल करता है बड़े बड़े जो भी स्टार्स वगदा होते हैं उनके उपर भी यह सारी चीज़ों लागू होते हैं कि वो लोग क्या कर दे हैं उसकी पावर बहुत ज़्यादा हाई है तो यहां पर देखिए क्या लिखा हुए कि यह ऐसा watchdog है, ठीक है, इना democracy, if any ruling party makes any mistakes, अगर कोई सी भी ऐक ऐसी party है, जो की कोई भी mistake कर रही है, कोई भी party जैसे चाहिए वो भाजपा हो, चाहिए वो Congress हो, ठीक है, कोई सी भी party हो, वो जो की ऐसी party जो की mistake कर रही है, ठीक है, और works against the public interest, और अगर कोई सा भी ऐसा काम करें, ज काम किया जारा, आप लोगों को विदोध में काम किया जारा, तो public क्या करती है, उसके उपर आक्समर्ण करने लगती हो, उस भी party को उपर, तो अभी चलते हैं, हम लोग next page की तरफ, यहां पर आप देख भी पारे होंगे, कि क्या लिखा हुए है, कि जो press है, that comes forward to the criticize and it serves, जो जो press है, वो जो भी party mistake करें, जो भी party है, वो गलत काम करें, उसको criticize करती है, मतलब कि criticize का मतलब क्या आरोशना उसकी करती है, उसका विरोध करती है, and serves the interest of the public, और public के interest के में ही काम करती है, जो सही बात है, उसको ही सही बताती है, so यह एक सबसे बड़ा दूसरा काम है, कि जो स काम करता है, कौन गलत काम करता है, इसका भी देख भाल करती है, उसके बाद जो third हमारा top point है, वो क्या है, इसका जो print media की सबसे बड़ा third point क्या है, कि यह एक advertisement करती है, यानि कि advertisement का मतलब, जो आप देखते होंगी, कि बहुत सारे जैसे की newspaper है, उसमें बहुत सारे आपको पता प्रचार प्रसाद करते हैं, ठीक है, तो यह क्या है, advertisement के लिए भी बहुत यह एक अच्छा माद्ध हमें, ठीक है, people buy and read newspaper, लोग जो होते हैं, खरीदे newspaper को और पढ़ते हैं, ठीक है, not only for getting daily news, मतलब कि वो के बहुत अपनी daily news को पढ़ने के लिए नहीं खरीदते हैं, ठीक है उन सभी को provide करते हैं, यह सारे जो भी तरीकी के advertisement होते हैं, उनको भी पढ़ने के लिए लोग खरीदते हैं, ठीक है, newspaper को, they are classified, लेकि एक तरीके का classified का advertisement होता है हार एक newspaper में, for marriage, कोई लोग साधी करना चाते हैं, ठीक है, कुछ लोगों को job चाहिए होती है, ठीक है, ठीक है, second hand items, कोई से भी अगर कोई second hand item बेश रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो उससे related भी आपको भरपूर news जो भी है, newspapers वगरा में मिल जाती है, तो यह हमारा third point है, हमको advertisement भी मिलती है, newspaper के मारे हम से, ठीक है, तो यह print media के कि यह भी काम है, कि हमको advertisement प्रोवाइड करता है, फिर आब advertisement ही नहीं देती है, बल्कि हमारा entertainment भी करते है, आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे newspapers होते हैं, जिसमें puzzles, बहुत सारे ऐसी चीज़े हैं, जो solve करने के लिए रहती है, ठीक है, तो people read newspapers and magazines, अब आपको पता है कि newspapers भी लोग पढ़ते हैं, और इसके साथ यह साथ में magazines भी पढ़त ठीक है खरीदते, बल्कि अपने entertainment के लिए भी खरीटते हैं, ठीक है, but also for entertainment, ठीक है, तो it is an important function of the print media, अगर आपको यह लगता है कि यह important function है print media का, ठीक है, तो यहाँ पर देखे कि it is an important function of the print media के entertainment जो है, वो print media भी provide करती है, जो print media है, वो entertainment भी provide करती है, ठीक है हम लोगों को, फिल्हांपर देखे कम लेक्ए इस तो प्रोवाइड इंटरेंच prompts करती हैं एंटरेंच Nawet बिंगनेंग ऑट चाहिए वह स्टोरी स्टोरी भी प्रणते है ठीक है लोग क्या जोकता भी एक कॉलम होता हैzeugば भी एक column होता है news papers में essays भी लोग पढ़ना पसंद करते हैं poems भी निकलती है ठीक है और there are many magazines which published only stories for their readers और बहुत सारी ऐसी भी magazines है जिसमें केवल stories ही रहती है ठीक है तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि print media का उपयोग केवल अपने entertainment के लिए करते हैं अनि कि हर एक कोई भी हो चाहिए वह information से related हो कोई ना कोई अपना हर एक जीवन में print media का उपयोग जरूर करते चाहिए कुछ लोग दामाइड महा भारत की जैसे पुराने लोग जैसे होते हैं तो वो पढ़ते हैं ठीक है प्रिंट मीडिया को बहुत सारे अलग अलग तरीके से उपयोग करते हैं हम लोगों ने चार पॉइंट के उपर डिसक्स किया जो कि सच में बहुत ज़्यादा एक अच्छी तरीके से पढ़ करके लिख कर आएंगे तो बहुत ज़्यादा आपको अच्छी तरीके से मिलने वाले हैं ऐसा मेरा विश्वास है क्योंकि बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने इसको हर जगे से इसके जो भी इंफॉर्मेशन उसको गैदर करके सारे नोट्स बनाए हैं दिखा हुआ है आप लोगों के लिए और दोस्तों मेरे आप लोगों से बस यही एक रिक्वेस्ट है कि देखिए जो भी यह सारी चीज़े यह आप लोगों की हेल्प करने के लिए हैं ठीक है कि आपको ऐसा अच प्रिजेंट कर सकते हैं अपने एक्जामस नेशन एक्जामनेशन वगरा में जिससे आपको बहुत अच्छे नंबर्स मिल सकें आपको समझ में आया होगा जो भी चादो पॉइंट हम लोगों डिसकस किया फंसन्स ऑफ प्रिंट मीडिया की कौन कौन से में लिए फंसन्स हो सकें और कोई सी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज कमेंट बॉक्स का थोड़ा सा यूज करके कमेंट भी कर देजिए जिससे कि आपको प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व भी कर सकूं तो आज के लिए दुस्तों इतना ही मिलते हम लोग नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए थैं